देखा आपने, सात समंदर पार ये जश्न मनाया जा रहा है क्योंकि संयुक्त राज्य अमेरिका के California में जातिगत भेदभाव पर स्पष्ट रूप से प्रतिबंध लगाने वाला एक विधेयक राज्य की सीनेट न्यायपालिका समिति द्वारा सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया है। अब अमेरिका का सबसे अधिक आबादी वाला ये राज्य California जाति आधारित पूर्वाग्रह भेदभाव को खत्म करने वाला देश का पहला राज्य बन जाएगा। लेकिन वहां भी, वहां भी वही लोग इस कानून का विरोध कर रहे हैं जो यहां यानी कि भारत में करते हैं। हिंदू मंदिर कार्यकारी सम्मेलन उत्तरी अमेरिका में हिंदू मंदिरों का एक छात्र संगठन है और हिंदू बिजनेस नेटवर्क और Hindu policy research and advocacy collective, ये सभी ने बिल की आलोचना की है। Asian American hotel owners association के बोर्ड सदस्य कल्पेश जोशी ने कहा है कि हम बिल के सख्त खिलाफ हैं। हम मानते हैं कि यह भारतीय होटल और मालिकों पर प्रतिकूल प्रभाव डालेगा, मालिकों पर ध्यान रखिए। वहीं Asian American shop owners association के अध्यक्ष विपुल पटेल ने कहा है कि यह बिल अमेरिका में जातिगत भेदभाव के मनगढ़ंत आख्यान पर आधारित है। उन्होंने कहा कि हमें डर है कि अगर ये विधेयक पारित हो जाता है तो छोटे व्यवसायों के खिलाफ छोटे-छोटे मुकदमों को बढ़ावा मिलेगा। हिंदू मंदिर कार्यकारी सम्मेलन के संयोजक तेजल शाह ने कहा कि बिल के पीछे संगठनों और लोगों ने हिंदू रीति रिवाजों और परंपराओं के लिए अपना तिरस्कार स्पष्ट कर दिया है। हिंदू रीति रिवाज, ये विरोध बिल्कुल वैसा ही है जैसा भारत में एट्रोसिटी एक्ट के खिलाफ सवर्णों द्वारा होता है। और ये हो भी इसीलिए रहा है क्योंकि भारत की आज़ादी के बाद जब यहाँ संविधान लागू हो गया तब यहाँ के ये सब जातिवादी सवर्ण मानसिकता वाले लोग विदेश चले गए और वहीं सेटल हो गए। उन्होंने अपने बड़े-बड़े बिजनेस खोल लिए, लेकिन वहाँ भी काम करने के लिए लेबर की ज़रूरत तो थी। फिर भारत की तरह ही मजदूर जो मजबूर हैं उनको वहाँ पर ले जाया गया, यहाँ के पिछड़े दलितों को बुला लिया गया। अब आपको याद होगा कि पिछले दिनों वहाँ के एक मंदिर में भी एक ऐसा ही प्रकरण सामने आया था जहाँ पे बेगार करवाया जा रहा था। दरअसल ये लोग अपनी उसी मानसिकता के साथ वहां चले गए जिस मानसिकता से वो भारत में दलितों पर, पिछड़ों पर जातिगत अत्याचार करते रहे हैं।
ये मानसिकता बदलने वाली नहीं है, क्योंकि ये वही लोग हैं जो यहाँ पर सदियों से अपनी श्रेष्ठता साबित करते हुए, अपने को श्रेष्ठ बताते हुए नीचे के तमाम लोगों पर अत्याचार करते रहे, उनसे बेगार करवाते रहे, ज़बरदस्ती उनसे काम करवाते, उनकी चीज़ों पर, उनकी ज़मीनों पर कब्जा करते रहे। ये वही लोग हैं, अब वहाँ चले गए हैं तो वहाँ उनके पहले से बिजनेस हैं। स्वाभाविक रूप से अब अब जब लोग पढ़ लिख कर अमेरिका या ऐसे विदेशों में जब जाने लगे, भारतीय जो पिछड़े समाज के, दलित समाज के जब लोग वहाँ जाने लगे, तो वहाँ पर भी उनसे वही भेदभाव शुरू हो रहा है। और यही कारण है कि वहाँ पंद्रह साल का संघर्ष हुआ और पंद्रह साल के संघर्ष के बाद ये बिल अस्तित्व में आया और अब ये पारित कर दिया गया है। लेकिन वहाँ पर भी बिल्कुल वैसा ही विरोध हो रहा है जैसा यहाँ पर होता है। तो अब आप समझ सकते हैं कि ये जातिवादी जो मानसिकता है, ये दरअसल मानसिकता दिमाग के अंदर का मामला होता है और ये कानूनों से इतने आसानी से जाता नहीं है। भारत में तो अभी तक वो स्थितियां बनी नहीं हैं, अभी भी रोज़ जातिगत अत्याचार होते हैं, रोज़ ही ये स्थितियां बनती हैं। लेकिन California में क्या ये कानून काम कर जाएगा, क्या ये इसके बाद ये लोग सुधर जाएंगे, ये हमें देखना होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन आप हमारे इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि YouTube थोड़ा हमसे नाराज़ चल रहा है और वो हमारे वीडियोस को उस तरह से शेयर नहीं करता, यहाँ तक कि नोटिफिकेशन भी नहीं पहुंचाता है। तो थोड़ा हमें आपको मेहनत करनी पड़ेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।